हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे adani ग्रुप की, और ये एक रिपोर्ट आई है जो कि आज ही की है, वो भी अभी देखें तो बाज़ार बंद होने के बाद ये रिपोर्ट आई है चार बजे के आसपास। तो इसको हम पढ़ेंगे, वो भी हमने हिंदी भाषा का चयन किया है ताकि सबको आसान भाषा में समझ में आए। अगर आप नए हैं इस चैनल के ऊपर तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि इस वीडियो के बाद adani ग्रुप के कुछ शेयर्स के ऊपर जो है हम टेक्निकल चार्ट के ऊपर एनालिसिस करेंगे। कुछ शेयर के अंदर दोस्तों आरएसआई के ऊपर अगर देखें तो ओवरसोल्ड कुछ शेयर जो है हो चुके हैं, तो इसके अंदर एक बाउंस बैक आने की पॉसिबिलिटी रह सकती है। तो छोटा ट्रेड अगर लेना है, तो अगर ट्रेड छोटा मतलब अगर मतलब कि अगर छोटा ट्रेड लेना है तो ले सकते हैं with stop loss, strict stop loss के साथ। तो वो कौन कौन से शेयर है उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो सब्सक्राइब जरूर कर लें हमारे चैनल को अगर आपकी adani ग्रुप के अंदर ऑलरेडी होल्डिंग है तो। और यहाँ पर चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं कि हेडलाइन क्या है, ये आप देख सकते हैं कि adani ग्रुप पर लगे आरोपों की जांच के दायरे में आया ये बड़ा नाम, पढ़े पूरी खबर कि हिंडनबर्ग की रिपोर्ट में अकाउंटिंग और ऑडिट को लेकर भी सवाल उठाए गए थे। इन आरोपों के बाद एक समय ग्रुप की कुल मार्केट कैप 150 अरब डॉलर लुढ़क गई थी। और ये रिपोर्ट की अब तारीख और ये भी देख सकते हैं टाइम। अब आगे देखते हैं इस रिपोर्ट में क्या कहा गया है। और उससे पहले भी मैं आपको बता दूं कि आज की जो गिरावट है, परसों की भी जो गिरावट थी, इसके अंदर एक ये जो है शेयर मार्केट की भी गिरावट जो है इंक्लूड है। कई शेयर adani ग्रुप के जो है नीचे गिरे हैं। साथ साथ बाजार के अंदर अगर आप देखेंगे तो काफ़ी मिड कैप और स्मॉल कैप के अंदर भी अचानक जो है, जो है काफ़ी ज़्यादा गिरावट आई है। तो पूरा बाजार ही गिरा है, उनके साथ साथ ये शेयर गिरे हैं। तो ये भी जो है आप एक मतलब कि नोट करके रख सकते हैं कि सिर्फ adani ग्रुप नहीं गिरा है, पूरी बाजार ही गिरी है। और उसको आप खुद देख भी सकते हैं, कई छोटे मझोले शेयर जो होते हैं मिड कैप स्मॉल कैप के पाँच पाँच दस दस परसेंट के आसपास की गिरावट आई है या दो दिन के अंदर। चलिए यहाँ पर हम देखते हैं रिपोर्ट क्या है कि adani ग्रुप पर लगे आरोपों की जांच का दायरा अब बढ़ रहा है और अब इसमें कई दूसरे बड़े नाम भी आ रहे हैं। सूत्रों के द्वारा मिली खबर के मुताबिक adani ग्रुप के लंबी अवधि के एक ऑडिटर की जांच देश के अकाउंटिंग रेगुलेटर के द्वारा की जा रही है। मिली जानकारी के अनुसार नेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग अथॉरिटी या एनएफआरए ने ई वाई ई की भारत में member firm S R Batliboi से जानकारी जानकारियाँ मांगी है। सूत्रों ने कहा कि रेगुलेटर ने फर्म के द्वारा गौतम adani के नियंत्रण वाली कुछ कंपनियों से जुड़ी फाइल और जानकारियों की मांग की है। ये फाइल्स 2014 तक की तारीखों से जुड़ी जुड़ी हुई है। फिलहाल इस मामले में Adani group, NFRA, EYE या फिर एस आर बाटलिया बाटलीबाई की तरफ से कोई प्रतिक्रिया सामने सामने नहीं आई है अब तक। और आगे देखें आगे देखें तो मतलब कि ग्रुप की पांच कंपनियों की ऑडिटर्स है फर्म। तो इस बात को लेकर तस्वीर साफ नहीं है कि इस जांच में कितना समय लग सकता है और इसका असर क्या होगा। एस आर बाटलीबाई अदानी ग्रुप की पांच कंपनियों का ऑडिट करती है और इन पांच कंपनियों की आय ग्रुप की कुल आय का आधा है, मतलब कि फिफ्टी परसेंट के आसपास। और इस समीक्षा के संकेत है कि नियामक जनवरी में ग्रुप पर लगाए गए आरोपों को लेकर गंभीर है। अदानी ग्रुप पर हिंडनबर्ग की एक रिपोर्ट में गड़बड़ी के आरोप लगाए गए थे। फिलहाल मामले फिलहाल मामले में कोर्ट के आदेश पर सेबी की जांच जारी है। और जिनको नहीं पता उनको मैं बता दूं कि तीस अक्टूबर को मतलब कि जो है वो सुप्रीम कोर्ट की फिर से सुनवाई भी जो है हो सकती है, जो कि I think अगले सोमवार को है। और रिपोर्ट में ये आखिर में देख लेते हैं कि हिंडनबर्ग की रिपोर्ट में अकाउंटिंग पर भी उठे थे सवाल कि भारत के कानून के मुताबिक विदेशी अकाउंटिंग फर्म्स ऑडिटर के रूप में रजिस्टर नहीं हो सकती है, इसलिए ई वाई ई सहित चार बड़ी फर्म्स स्वतंत्र रूप से काम करने वाली सहयोगी के जरिए ऑपरेट करती है। हिंडनबर्ग की रिपोर्ट में अकाउंटिंग और ऑडिट को लेकर भी सवाल उठाए गए थे। इन आरोपों के बाद एक समय ग्रुप की कुल मार्केट कैप डेढ़ सौ अरब डॉलर लुढ़क गई थी। हालांकि आरोप को खारिज करने के साथ अदानी ग्रुप ने कहा था कि उनके अकाउंट्स को बेहद काबिल प्रोफेशनल्स के द्वारा देखा गया है। और एस एस आर बाटलीबाई का नाम I L and F S के मामले में भी सामने आया है, जब उसे एन एफ आर ए के सवालों का सामना करना पड़ा था। तो ये जो है पूरी की पूरी रिपोर्ट है। तो मतलब कि इस वीडियो के बाद दोस्तों कुछ शेयर के ऊपर हम टेक्निकल चार्ट के ऊपर एनालिसिस करेंगे, तो वो वीडियो आप ज़रूर देखिए। आरएसआई के ऊपर जो है कई ऐसे शेयर है जो कि थर्टी से नीचे पहुंच गए हैं, कहीं तो जो है ट्वेंटी फाइव से भी नीचे पहुंच गए हैं, तो मतलब कि ओवरसोल्ड कैटेगरी में अभी जो है आ गए हैं। उसके अंदर एक बाउंस बैक की जो है पॉसिबिलिटी रह सकती है, तो वो वीडियो आप सभी ज़रूर देखें और सब्सक्राइब जरूर कर ले हमारे चैनल को। आपका किस कंपनी के अंदर होल्डिंग है वो भी आप हमें नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, और अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मैच्योरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया है, मेरी तरफ से कोई बाई या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.